हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। मैं बहुत खुश हूँ आज क्योंकि लगभग तीन महीने बाद, हाँ तीन महीने बाद मैं अपने घर में आया हूँ, अपने गांव में आया हूँ। तो जो लोग पढ़ाई के लिए हो, काम के लिए हो, किसी भी कारण बाहर रह चुके हैं या रह अभी है, उनको ही पता है कि घर आने की खुशी क्या होते हैं, अपने गांव में आने की खुशी क्या होती है। गांव जैसा भी हो, घर जैसा भी हो, पर आने की जो खुशी है वो कुछ अलग ही होते हैं। तो जो अभी तक बाहर नहीं निकले उनको ये समझ में नहीं आएगा। जो भी हो, ये वीडियो बनाने का एक मकसद है, कुछ आपको दिखाऊंगा कि आ, मैंने कैसे पढ़ाई किया। बहुत लोगों का थिंकिंग है कि एक बढ़िया से पढ़ाई के लिए जगह होना चाहिए, स्टडी रूम होना चाहिए, स्टडी टेबल होना चाहिए। स्टडी रूम पे आसपास जो दीवार है उसमें मोटिवेशन कोट लिखेंगे, दीवार पे मैप वगैरह, मतलब इतना स्टडी आसपास रहेगा, अच्छा से माहौल रहेगा, तो ही हम किसी भी नौकरी, किसी भी आ, मतलब एंट्रेंस हो, किसी भी एग्ज़ाम हो, क्रैक कर सकते, नहीं तो नहीं कर सकते। ये जो मीथ है, मेरे लिए ये मीथ है, क्योंकि देखिए, हाँ, इसमें एक पॉजिटिव वाइब आपको देते हैं जिसमें से आपको एक अलग अलग से बूस्ट मिलता है, ये सही है। पर एक्चुअल में देखिए, एक मुझे एक बात पसंद, मतलब मैं कोई बोला पता नहीं, मैं खुद से ही ये अचानक समझ में, मतलब दिमाग में आया, ये तो बता रहा हूँ कि आपके पास कुछ नहीं है तो सही है, कुछ नहीं है तो सही है, क्योंकि कुछ नहीं होगा तो ही आपके अंदर एक आग लगेगा, उस आग को आप सही से डायरेक्शन दे पाए ना, तो आप बहुत कुछ कर सकते हैं। इसके लिए कोई स्टडी रूम, स्टडी टेबल, एक माहौल नहीं चाहिए, बस आपको अंदर ही अंदर वो स्टडी माहौल, स्टडी एटमॉस्फेयर बनाना होगा, एक जिद बनाना होगा, तो ही कुछ करना होगा, कर, कर पाएंगे। हाँ ठीक है, मुझे मालूम है मैं ऐसा कोई नौकरी नहीं कर रहा हूँ, ऐसा बढ़िया से कोई आ, काम नहीं कर रहा हूँ जिसके लिए इतना भाषण देने के लायक हूँ, पर क्या है, जो भी कर रहा हूँ कर रहा हूँ, अपने दम पर मिला है, इतना सारा स्टेप क्रैक करके गया हूँ। तो वही अपने एक्सपीरियंस से कुछ शेयर करूँगा आपको कि मैंने कहाँ बैठ के पढ़ाई किया था। देखिए, ये जो आपको दिखाने वाला हूँ, थोड़ा इसको देखिए, ये लोकेशन देख के आपको क्या लग रहा है? ये जंगल है, आसपास जंगल है जी। मेरा घर एक गांव में ही है, ऐसा नहीं है कि अरे ये जंगल भी नहीं है, मतलब ये छोटा मोटा, मतलब आसपास ये जो पेड़ वगैरह वो है ना। ये देखिए उधर एक घर है, आपको नहीं दिख पा रहा है, ये एक झील सा है, ठीक है। ये आगे जो खेती वगैरह होते हैं, खेत है आगे। तो मेरा पढ़ाई का लोकेशन ऐसा नहीं है कि ये जंगल ही है, मेरा घर में जंगल ही है, ऐसा नहीं है। साइड में एक जंगल है मेरे घर के, जहाँ पर मैं पढ़ने आता था। मतलब सुबह एक एक प्लास्टिक का <clears throat> कुछ लेके जिसके ऊपर मैं बैठता था। ये जो आप देख पा रहे हैं ना, ये बस ये तीन पेड़, ये एक दो तीन, ये तीन पेड़ के मतलब बीच में जो जगह है ना, अभी तो ये साफ़ नहीं है, अभी ये जंगल मतलब ये छोटा मोटा जो पेड़ वगैरह, ये <clears throat> जंगल वगैरह अभी इधर उठा है, जिसके वजह से ये जंगल जंगल लग रहा है। पर पहले जब मैं <clears throat> इधर आके हर रोज़ पढ़ता था, उस टाइम ये सब साफ़ सफाई रहता था। क्यों अभी इंसान, अभी इधर इंसान का आना जाना थोड़ा कम है, तो मैं बस ये लोकेशन में बैठ के सुबह आता था, किताब लेके सब कुछ लेके इधर आके मैं बढ़िया से पढ़ता था। बस खाने के टाइम घर जाता था, ठीक है, घर जाके खा खा दा के फिर इधर आके पढ़ता था, ठीक है। तो ये लोकेशन देखिए, आसपास ये एक घर है उधर, बस ये आगे रास्ता है, रोड है, और ये चारों ओर बस घन जंगल ही जंगल, पूरा शांत माहौल। इसलिए मैं बता रहा हूँ, मेरा कोई अच्छा से स्टडी रूम नहीं था, कोई बढ़िया से स्टडी टेबल नहीं था, कुछ नहीं था, बस इस लोकेशन में आके बैठ के पढ़ता था, बस ख़त्म। ऐसे ही मैं ना, और ये देखिए ये आम के पेड़, इधर से आम वगैरह नीचे गिरता था, वो बीच बीच में खाता था। तो ये <laughs> और बीच बीच में इधर से इधर आके थोड़ा टहलता था, इधर से बहुत ही ठंडी सी हवा इधर से <clears throat> इधर आती थी। तो एक अच्छा सा माहौल माहौल था कि जिस माहौल में मैं पढ़ाई करता था, आसपास कोई डिस्टर्ब करने वाला कोई नहीं है, कुछ नहीं है, अपने हिसाब से पढ़ाई करो, पढ़ाई करते रहो, ठीक है। ये देखो बस ये लोकेशन, तो इसको देख के आपको क्या समझ में आया कि माहौल आपको क्रिएट करना पड़ेगा, अपने अंदर जीत लाना पड़ेगा। हाँ, ये लोके इसी लोकेशन में जब पढ़ते पढ़ते ही ना मेरा फ़ोन आया था, मतलब मोबाइल पे ईमेल आया था, जो फाइनल जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो ईमेल भेजा था रेलवे से, वो मैंने देखा नहीं था, पर मतलब पढ़ाई कर रहा था, वो देखा नहीं था। और इसी बीच मेरा एक दोस्त अभी मेरे साथ काम कर रहा है, उधर ही है, मैं मेरा जहाँ पोस्टिंग है उधर ही है, उसका फ़ोन आया। उसका फ़ोन आते ही मुझे पता चला था कि ऐसा मेरा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलावा आया। इधर बैठ के ही पढ़ता पढ़ रहा था तब, तो खुशी के मारे आंसू निकल गया था। तो इसीलिए देखो दोस्त लोग, भाई लोग, बहन लोग, जो भी हो, ऐसा कोई थर्ड हैंड जो है ना वो प्रयोग करना बंद कर दो। अपने अंदर जीत लाओ कि हाँ मुझे पाना है या पानी है, जो भी हो, ये जीत लाओ। कोई स्टडी माहौल भी नहीं चाहिए, स्टडी रूम भी नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, बस पढ़ते रहो जीत के हिसाब से। स्टडी माहौल अपने से बनाओ। इधर क्या है, कुछ है देखो, स्टडी माहौल के जैसा कुछ है, बस एक जंगल है जहाँ पर शांत वगैरह है, सोसाइटी से बाहर है, बाहर का कोई साउंड अंदर नहीं आते, इसे बस इधर पंछी का पंछी का साउंड ऐसे ही आसपास को जंग ये वाइब है, तो उसमें दिमाग मतलब बहुत ही कंसंट्रेशन से पढ़ता था। तो ये होना चाहिए, ऐसे ही पढ़ते रहो, अपने अंदर जिद लाओ, कुछ ना कुछ हो जाएगा। ओके, उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आएगा तो एक लाइक ठोको। मिलते हैं, जय हिंद।